सभी चीजों में एक मुंगफली मैं मुंगफली के बारे में विशेश रूप से उच्साहित हूँ क्यूंकि मेरे जीवन में एक दौर था जब मैंने सिर्फ मुंगफली और केले पर जीवन बिताया, बस इतना ही क्योंकि इसमें वो सब कुछ है जो आपको चाहिए, बस भिगोई हुई मुंगफली बस इतनी मुंगफली, रात भर भिगो कर और एक केला मेरा पूरा दिन निकल जाता था और पूरी तरह से सक्रिय, ज्यादा तर लोगों की कलपना से भी ज्यादा सक्रिय, इसमें आपका जीवन चलाने के लिए सब कुछ है ये अपने आप में एक संपूर्ण भोजन है, अगर आप इसे 6-8 घंटे तक भिगोते हैं तो पित निकल जाता है, आप पित जानते हैं, एलोपेथिक डॉक्टर इस पर ध्यान नहीं देते, लेकिन आयरुवेद इसी पर आधारित है, उश्न शीत और पित, इस से पित निक की हुई बकवास नहीं है, एक चीज ये है कि शायद इसमें जेनिटिक बदलाव किये गए हो, अब वो ये नहीं लिखते कि किसमें बदलाव किया गया है और किसमें नहीं, एक और चीज ये है कि आप इस हद तक फर्टिलाइजर और कीटना शक डाल रहे हैं कि मुंफली अगर आप नाश्ता बनाना चाहते हैं, आप एक रेसिपी चाहते हैं, तो मुठी भर मुंखफली लीजिए, उसे 6-8 घंटे तक पानी में भिगोईए, इसे मिक्सर में डालिए, अगर आप कोई फल डालना चाहते हैं, तो एक केला या आप जो चाहें वो डालें, केला उसम यहां अगर आप इसे थोड़ा पतला चाहते हैं, तो इसमें थोड़ा और पानी डालिये और बस इसे पी लीजिये, आप इसे दलिया जैसा चाहते हैं, तो इसे गाढ़ा बनाईये और इसे खा लीजिये, आप देखेंगे कि ये आपको आसानी से 4-5 घंटे तक और जातेगा